हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zomato के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, Zomato के स्टॉक में आज बिल्कुल फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली। स्टॉक मात्र दोस्तों आप कह सकते हैं अस्सी नब्बे पैसे नीचे ही क्लोजिंग दिया है। अब दोस्तों Zomato के स्टॉक में तेजी हो सकती है। आज के दिन भी दोस्तों आपने देखा होगा स्टॉक का हाई लगभग नाइन्टी सिक्स रुपीज के आसपास था, बट दोस्तों हाई से एक गिरावट देखने को मिली। ओवरऑल दोस्तों मार्केट में ऐसा ही आप सिनेरियो बना, पहले हाई बने और फिर लो बने। मार्केट की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों मार्केट लगभग हज़ार ग्यारह सौ पॉइंट्स के आसपास कामकाज कर रहा था सेंसेक्स, और क्लोजिंग अगर आप देखेंगे सत्तर अस्सी पॉइंट नीचे। तो आप देख सकते हैं सेंसेक्स में, निफ्टी में, हर इंडेक्स में आज आप कह सकते हैं ऊपरी लेवल से गिरावट है। और दोस्तों कुछ खबर भी निकल कर आई है Zomato के स्टॉक पर, उस पर भी बात करेंगे और एक इकतीस जनवरी के इंटरडे टारगेट स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस पर भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो का एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप देख सकते हैं मार्केट का आज हाल। मार्केट दोस्तों आप बिल्कुल फ्लैट क्लोजिंग दिए एज कंपेयर टू आप देख सकते हैं Zomato का स्टॉक। Zomato के स्टॉक में भी दोस्तों बिल्कुल फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है। कुछ खबर है दोस्तों Zomato के, आपने पिछला मेरा वीडियो देखा होगा, जेपी मॉर्गन ने दोस्तों टारगेट अपग्रेड करें, ओवरवेट अंडरवेट से ओवरवेट पर आया है। और दोस्तों एक आप कह सकते हैं कि एक संदीप सबरवाल करके इन्वेस्टर है, उन्होंने बोला है कि सिक्सटी रुपीज़ तक के लेवल्स पर Zomato के स्टॉक को मैं बाइंग की रेटिंग दूंगा। और दोस्तों Zomato एक एनबीएफसी एक्वायर करने वाला है जो कि माइनॉरिटी स्टेक रखती है अर्बन पाइपर और एड, एड ऑन मोन मनी में। तो दोस्तों ये कुछ खबर थी। और जेफरीज ने दोस्तों स्टॉक डबल के टारगेट दिए हैं, ये एक दिन पुरानी खबर हो गई है दोस्तों। स्टॉक के दोस्तों टेक्निकल रेटिंग पर अगर बात करते हैं तो दोस्तों बियरिश रेटिंग है, कल वेरी बियरिश था और आज बियरिश रेटिंग में स्टॉक आ गया है। मूविंग एवरेजेस, टेक्निकल इंडिकेटर्स सभी में अभी सेलिंग की सलाह है। स्टॉक के दोस्तों अब अगले रेजिस्टेंस की अगर अपन बात करें तो नाइन्टी फाइव रुपीस का दोस्तों अब अगला रेजिस्टेंस बनता है स्टॉक का। स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों एट्टी पॉइंट फोर टू का अगला स्टॉप लॉस, एटी फाइव का अगला स्टॉप लॉस और एटी सेवन का अगला स्टॉप लॉस। ये तीन स्टॉप लॉस दोस्तों आपको ध्यान में रख रहे हैं। अभी स्टॉक आई थिंक एटी नाइन रुपीस के लेवल्स पर कामकाज कर रहा है। स्टॉक के अंदर दोस्तों आज थर्टी एट लार्ज डील देखने को मिली है। स्टॉक एक अंडर परफॉर्मर रहा है, फोर्टी एट परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। दोस्तों ये आप बहुत गौर करने वाली बात है, स्टॉक काफी नीचे कामकाज कर रहा है अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। दैट मीन्स कि दोस्तों ये राइट टाइम है स्टॉक में एंट्री करने का। स्टॉक का अगर ओपन की बात करें तो दोस्तों आज गैप अप ओपन हुआ, लगभग नाइन्टी थ्री रुपीज सिक्सटी पैसे पर ओपन हुआ। और आज गैप अप ओपनिंग की वजह दोस्तों जेफरीज के टारगेट्स थे, जिस हिसाब से दोस्तों जेफरीज ने टारगेट दिए थे, डबल के टारगेट दिए थे ऑलमोस्ट। इसके कारण दोस्तों आप कह सकते हैं कि आज गैप अप ओपन हुआ स्टॉक में, लगभग तीन रुपए ऊपर ओपनिंग दिया स्टॉक। लेकिन फिर दोस्तों अचानक से स्टॉक का लो बनता है एटी एट रुपीज एट्टी पैसे का, हाई बनता है नाइन्टी सिक्स का। आप देख सकते हैं अगर आप लो से अगर आप काउंट करें तो लगभग छह परसेंट ऊपर का हाई है। अगर अपन ओपन से अपन काउंट करें तो तीन परसेंट ऊपर का हाई है। स्टॉक ने दोस्तों आप कह सकते हैं कि ऊपरी स्तरों से भारी गिरावट दिखाई है। अगर हाई की बात करें तो दोस्तों हाई से लगभग आप छह परसेंट स्टॉक नीचे कामकाज करा है। जी हाँ दोस्तों छह परसेंट काफी बड़ी गिरावट है दोस्तों स्टॉक के अंदर ये। क्लोजिंग की बात करें तो एटी नाइन रुपीज फिफ्टी फाइव पैसे पर क्लोजिंग दिए, लगभग एक परसेंट की गिरावट स्टॉक के अंदर दिखाई है। जी हाँ दोस्तों एक परसेंट की गिरावट। तो चलिए दोस्तों आप चलते हैं Zomato के इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के इंट्राडे लेवल्स और लॉन्ग टर्म के इंट्राडे टारगेट्स पर चर्चा करते हैं।
तो फ्रेंड्स अपन Zomato के इंटरडे चार्ट्स पर आ गए। नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पर इधर क्लोजिंग बता रहा है but eighty nine rupees fifty five पैसे पर क्लोजिंग है। तो दोस्तों सीधे अपन मंडे के इंटरडे टारगेट्स पर बात करते हैं। नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पर अगर आप बाइंग करते हैं, जी हाँ दोस्तों, नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे का लेवल, ये लेवल पर ही आपको दोस्तों मंडे के सेशन में बाइंग करनी है। जिस हिसाब से दोस्तों आज के दिन मुझे मूव मिला है Zomato के स्टॉक में, डेफिनेटली दोस्तों मंडे के दिन भी, भी ये ट्रेड स्पॉटलाइट में रहेगा और डेफिनेटली दोस्तों मंडे के दिन तेजी होती है, हो सकती है। तो दोस्तों आपको नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पर बाइंग करना है for a target of rupees ninety three. First target ninety three का होगा, सेकंड टारगेट 95 का होगा और थर्ड टारगेट 97 का होगा। जी हाँ दोस्तों, 97 का। ये तीनों टारगेट के लिए आपको Zomato के स्टॉक में खरीदारी करके चलना है। लॉन्ग टर्म टारगेट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, विद इन दिस ईयर मुझे लगता है वन फिफ्टी रुपीज तक का लेवल भी आपको Zomato के स्टॉक में देखने को मिलेगा। एज दोस्तों काफी ज्यादा गिरावट हो गई है तो दोस्तों काफी ज्यादा सेफर बैट मुझे लगता है Zomato का स्टॉक बन गया है, क्योंकि दोस्तों काफी ज्यादा आप कह सकते हैं, अगर मैं आपको एक महीने के चार्ट दिखाऊं तो एक महीने में लगभग चौंतीस परसेंट की गिरावट, तो दोस्तों एक रिकवरी की गुंजाइश बनती है और आई थिंक सो ये तीस परसेंट फिर रिकवर होगा और स्टॉक अच्छी ट्रेजेक्ट्री में कामकाज करता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि स्टॉक में आप, आप कह सकते हैं डेवलपमेंट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, टारगेट्स भी अच्छे आ रहे हैं ब्रोकरेज हाउसेस की तरफ से। तो आई थिंक सो Zomato का स्टॉक अच्छी तेजी करके दिखाएगा। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.